नीट पेपर एंड यूजी सी एनीटी के जो पेपर्स हैं वो लीख हुए हैं और एक कैंसल भी हुआ है कहा जा रहा था कि नरेंद्र मोदी जी ने यूकरेन की लड़वाई रोक दी थी मत्तब एक ओđडर देके जो रूस और यूकरेन के बीच में लड़ाई चल रही थी मगर किसी नहीं किसी कारण जो हिंदुस्तान में पेपर लीक हो रहे हैं उसको नरेंद्र मोधी रोक नहीं पा रहे हैं या रोकना नहीं चाहते हैं। नुकसान students को होता है जो हिंदुस्तान के students हैं। मैं जानता हूँ कि आप इन exams के लिए महीनों, सालों काम करते हो, यह आपका future है। और आपके future से खिलवार किया जा रहा है। मध्यप्रदेश में व्यापम हुआ। और अब उस व्यापम को नरेंद्र मोधी जी और उनकी सरकार पूरे देश में फैलाने का काम कर रही है। मैं institutional capture की बात करता हूं। मीडिया की बात करी। अलग लग हिंदुस्तान के जो संस्ता हैं उनकी बात की। यही education institutions में हो रहा है। पेपर लीक का कारण है कि सारे के सारे vice chancellors education system को BJP के लोगों ने उनकी parent organization ने capture कर रखा है। जब तक यह capture reverse नहीं किया जाएगा तब तक पेपर लीक चलता जाएगा। इस capture को facilitate नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और यह एक anti-national activity है क्योंकि यह देश का भविश्य है और इससे हिंदुस्तान के यवाओं को students को जबर्दस चोट पड़ती है। inquiry चल रही है। एक को आपने cancel कर दिया है। अब पता नहीं दूसरे को cancel किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। कोई ना कोई तो इसके लिए जिम्यदार है। और उनको एकदम पकड़ा जाना चाहिए। और उन पे action लिया जाना चाहिए। आपके कोई को आता है। झाल झाल